और इस तरह का उत्साह लगातार क्योंकि अब वो शन बेहद नस्दीक है जिसका सभी को इंतजार था और अब तो पुरानी मूर्तियों को भी नए मंदिर में पहुचा दिया गया था जिसकी लिए लगातार ये बातें कही जा रही थी कि जो टाट में रही वो मूर्तियां भी मंदिर में होनी चाहिए वो तमाम मूर्तियां अब उस जगे प्रवेश करा दी गई है जो एक भव्य मंदिर बना हुआ है नए मंदिर में वो मूर्तियां ले जाई गई है और प्रान प्रतिष्ठा का वक्त अब बहुत नस्दी रामला की मूर्ति विराजमान हुई है नए पर जब 12 बच कर 20 मिनिट की वो शुब घड़ी आएगी वो शुब मूर्त होगा लेकिन इसके अलावा जो पुरानी मूर्तिया थी जो दर्शन लोग करने गए होंगे आप में से कई सारे दर्शक होंगे जो दर्शन करने गए होंगे लेकिन टेंट में भगवान श्री राम को आपने उस वक्त देखा होगा उन्हीं मूर्तियों को बगवान श्री राम की उस मूर्ति को उनकी तीनों भाईयों के साथ हलुमान जी के साथ अंदर सुशोभित मंदर के अंदर कर दिया गया है यानि जो पुरानी प्रतिमात है और जो नई प्रतिमा है दोनों एक साथ एक पर रहेंगी और ये बड़ी खबर है इस वक्त की आयुद्या से आ रही इस वक्त की बेहद एम और बड़ी खबर कि जो कई सालों से मूर्तियां थी टेंट में वो भी अब नए मंदिर में ला ली गई है विराजमान उन्हें भी करवाया गया है और राण प्रतिश्चा को लेकर पूरी दुनिया में जश्न मनाया जा रहा है अमेरिका का सेन फ्रांसिस्को शहर भी इसी रांग में रंगा हुआ नज़र आ रहा है लोगों ने जश्री राम के नारे लगाए वही गाड़ियों की लाइट जलाकर अपनी खुशी भी दाहिर की ये तस्वीर है आपके अज़र आपके लाए लाए रहा है